Next question. Question says a thermodynamic system undergoes cyclic process A B C D A as shown in the figure. The work done by the system in the cycle वो क्या होएगा? सो A से B, B से C, C से D हम ऐसा गए तो अपना जो प्रोसेस यहाँ पे अपने को बना के दिया है वो कुछ ऐसा है कि A, A से हम पहले गए, अ, B, यहाँ पे B और ये A, A से B, B से हम आए C, C से फिर हम लौट, अ, D और D से लौट के बुद्धू घर को आए, तो B, C और उसके बाद ऐसे होते हुए, अ, D गए और D से वापस A पे आ गए। राइट, डेटा जो दे रखा है वो P naught, two P naught, three P naught, तो ये वाली वैल्यू हो गई आपकी पी नॉट, ये वाला टू पी नॉट और ये वाला, अ, थ्री पी नॉट, और यहाँ डेटा है वी नॉट और टू वी नॉट। ऑलराइट, ये वी नॉट और ये two V naught. Now this is the given question. अब हमें बताना है यहाँ पे work done by the system on the cycle क्या होएगा। नाउ ये बात अपने को पता है। नाउ किसी भी cyclic प्रोसेस का जो अपना work डन होता है वो work डन होता है एरिया एनक्लोज्ड, मतलब उसके, अ, प्रोसेस के अंदर जो एरिया आएगा पीवी ग्राफ में वो आपका एरिया एनक्लोज्ड work डन होएगा। तो इस वाले केस में, अ, ये आपका एरिया वन होएगा, ये आपका एरिया टू होएगा, इन दोनों का सम जो है वो आपका टोटल work डन होएगा। सो टोटल work डन जो आएगा वो आपका एरिया वन, अ, work डन जो होएगा टोटल एरिया वन प्लस एरिया टू आएगा। नाउ अगर हम इस पॉइंट को मान लीजिए ई कह देते हैं तो ये वाला जो प्रोसेस है उसका इस वाले का work डन जो आएगा आपका, अ, ए वन, जिसको हमने कहा है कि यहाँ से ऐसे work डन आ रहा है, ये आएगा। अच्छा, ये क्योंकि आपका, अ, अगेन ये पहले हम बात कर चुके हैं, ये थ्योरी में बात करते हैं इस पे कि जो भी आपका cyclic प्रोसेस क्लॉकवाइज होता है, इसको मैं एक बार यहाँ रिपीट करता हूँ, थ्योरी में इसको कवर करते हैं कि मान लीजिए आपका cyclic प्रोसेस ऐसा है कि वो ऐसे गया है, ऐसे और ऐसे, तो इस केस में इसका एरिया आपका पॉजिटिव आता है और जो आपका एंटी क्लॉकवाइज है ऐसे और ऐसे जाके, तो इसका एरिया आपका नेगेटिव आता है। हाँ, राइट, उसका रीज़न ये होता है कि इस वाले केस में आप इस, इसको अगर आप हाफ में डिवाइड कर देंगे, सो पहले आप यहाँ से चले हैं यहाँ पे, तो इस वाले एरिया से ये माइनस करते हैं, उसमें फिर इसमें से माइनस, तो नेगेटिव आता है। थ्योरी में इसको हम कवर करते हैं। तो ये वाला एरिया जो आएगा, क्योंकि ये आपका एंटी क्लॉकवाइज एरिया है, तो ये इसका एरिया नेगेटिव आएगा और इसका नेगेटिव एरिया अगर आपको देखना है, आ, इसके वैल्यू कितनी होएगी, सो इसका जो वो होएगा, अच्छा इस ट्राइंगल अगर तो आपको राइट, तो इस ट्राइंगल का एरिया निकाल के उसे हम ट्वाइस कर देंगे, टोटल आपका एरिया आ जाएगा। सो इस एक ट्राइंगल का एरिया माइनस, ये होएगा ट्वाइस मल्टीप्लाइड बाय हाफ, ये जो वैल्यू है ये है आपकी, अ, पी नॉट, और ये जो वैल्यू है ये यहाँ से और यहाँ के बीच में आपकी वैल्यू होएगी, अ, वी नॉट बाय टू, ये आपका, अ, इसका एरिया होएगा, ठीक है। प्लस इस वाले एरिया की बात करेंगे, अगेन इस ट्राइंगल, इस ट्राइंगल के एरिया आप, आप, अ, मल्टी, अ, डबल कर सकते हैं। सो ये आ जाएगा half P naught, uh, V naught by two. Actually इसकी वैल्यू ज़ीरो आ रही है, तो ये जो वैल्यू बनेगी ये बनेगा minus, uh, P naught V naught by two, ये बनेगा P naught V naught by two, तो आपकी फाइनल वैल्यू ज़ीरो हो गई। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D zero would be the right answer.